हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारी गोल्डन लाइफ चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको आलू उबालने का एक बहुत ही अच्छा और अनोखा तरीका बताने वाली हूँ, जिससे आप अपने आलूओं को मात्र पाँच मिनट में ही उबाल सकते हैं। वो भी बहुत अच्छे आलू उबलेंगे, ना तो आपके गीले होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से उबलेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, सीखते हैं इस तरह से किस तरह से हमें आलू उबालने हैं। तो यहाँ पर हमने लिए हैं आ, कुछ कच्चे आलू। आलू को हमने अच्छे से पानी से धुल करके कर लिया है एकदम साफ़। यहाँ पर हमने कुछ छोटे साइज़ के और कुछ बड़े साइज़ के आलू लिए हैं। मैं यहाँ पर आपको एक टिप देना चाहती हूँ, अगर आप बहुत बड़े साइज़ के आलू लेते हैं तो उनके दो बीच से टुकड़े कर दें। अब हमने यहाँ पर लिया है कुकर। कुकर में डालेंगे हम अपने आलूओं को। तो आपको सारे एक एक करके आलू डाल देने हैं। और अब हम यहाँ पर डालेंगे पानी। पानी की मात्रा में आपको थोड़ा ध्यान देना है कि आपको पानी इतना ही डालना है कि आलू से ऊपर ना रहे, भले ही थोड़ा सा नीचे बना रहे। अगर आप ज़्यादा पानी भर देती हैं तो आलू आपके गीले हो जाएँगे। तो मैं यहाँ इसको अच्छे से आलूओं को लगा देती हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरा पानी ऊपर नहीं है, हल्का एक आलू आपको ऊपर ही दिख रहा होगा, लेकिन इससे कोई दिक्कत नहीं है, आपका आलू अच्छे से उबल जाएगा। अब हम यहाँ पर लेते हैं थोड़ा सा पिसा हुआ नमक। नमक से फ्रेंड्स आलू अंदर से गल जाता है और इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट हो जाता है। और अब हम बिल्कुल यहाँ पर लेंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा से हमारे आलू बहुत ही जल्दी उबल जाएँगे। बेकिंग सोडा आलूओं को जल्दी गलाने का काम करता है। अगर आप छोले उबालते हैं या चने उबालते हैं, उसमें भी आप एक चुटकी बेकिंग सोडा डाल देते हैं तो बहुत ही जल्दी ये उबल जाएँगे। तो अब हम कुकर को रख देते हैं गैस पर। शुरुआत में आपको गैस को करना है फुल तेज़ आंच में। जब आपकी एक सीटी आ जाए तब जा कर के आपको गैस को एकदम धीमा कर देना है। एक सीटी आपको बिल्कुल धीमी आँच में दिलवानी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक सीटी हमारी आ चुकी है। हम गैस को कर देते हैं बिल्कुल लो फ्लेम में और एक सीटी हम बिल्कुल लो फ्लेम में दिलवाएंगे। तो जब हमारे गैस का कुकर का प्रेशर पूरा निकल जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तब आपको आ, कुकर को खोलना है। तो हम यहाँ पर कुकर को खोल करके देखते हैं। आपने देखा मैंने सिर्फ दो सीटी ही दिलवाई, पाँच मिनट ही लगे हैं और हमारे आलू बढ़िया से उबल कर रेडी हो गए हैं। हम चाकू की मदद से देखते हैं। चाकू अगर पूरी अंदर चली जाती है तो इसका मतलब है ये आलू अच्छे से उबल गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि आलू हमारा बहुत अच्छे से उबल गया है। तो मैं यहाँ पर आपको एक टिप्स देना चाहती हूँ कि कि आलू को आप कभी भी ज़्यादा गीला या ज़्यादा देर तक ना उबालें। इस तरह से आप परफेक्ट आलू उबाल सकते हैं। आलू के गीला होने पर हमारे जो सब्जी है या पूड़ी पराठे या कचौड़ी जो भी आप बना रहे हैं वो भी बहुत अच्छे नहीं बनते हैं, फटने लगते हैं। इसलिए परफेक्ट आलू उबलना बहुत ज़रूरी होता है। तो आपने देखा किस तरह से हमारे आलू एकदम परफेक्ट उबल चुके हैं, ना ही गीले हैं और जिस आलू को उबालने के लिए हमें पंद्रह मिनट चले जाते हैं, आप बिल्कुल आराम से पूरे पाँच मिनट के टाइम में ही आलूओं को उबाल सकते हैं। इससे आपकी गैस की भी बचत होती है और समय की भी। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि वीडियो कैसा लगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you.